Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे bed commerce के practice set की। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की आपको कोई भी क्वेरी लगती है किसी भी क्वेश्चन में तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं और आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करके अपनी क्वेरी वहाँ भी पूछ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है हमारा, management is an art to get the work done by others, this statement belongs to, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है ये किसने दिया है आपको ये बताना है। Stanley Vance, Peter F Drucker, Henri Fayol या फिर हेराल्ड डी कूट्स, बताइए किसने कहा है ये स्टेटमेंट। ये स्टेटमेंट दिया है हेराल्ड डी कूट्स ने, यानी कि, अ, मैनेजमेंट एक ऐसी आर्ट है जिसमें हम दूसरों से काम करवाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। टू फैक्टर थ्योरी आपको बतानी है ये किसने दी थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। Two factor theory of motivation, Maslow, Herzberg, McClelland या फिर ब्रूम। किसने दी है ये थ्योरी? ये थ्योरी दी है हर्ट्सबर्ग ने। मैस्लो ने कौन सी थ्योरी दी है? मैकक्लैंड एंड व्रूम। इन तीनों ने कौन-कौन सी थ्योरीज दी हैं वो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है और अगर आपको नहीं पता है तो आप सर्च कीजिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारे नाम, इनकी थ्योरीज बहुत पूछी जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eight boss chain, eight boss scheme is developed by. अब एट बॉस स्कीम जो है वो किसने डेवलप्ड की थी? फ्रैंक बर्नर गिलबर्ट ने, एच आर टोर ने, एफ डब्ल्यू टेलर या फिर पीटर एफ ड्रकर, बताइए किसके द्वारा दी गई है ये? ये हमारी दी है एफ डब्ल्यू टेलर ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है। ठीक है, इसको हम अच्छे से डिस्कस कर लेंगे और अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि इस ये स्कीम क्या होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। Under which of the following theories the human needs are put in hierarchy of their significance, यानी कि ऐसी कौन सी थ्योरी है जिसमें ह्यूमन नीड्स को एक हायरार्की में रखा गया है उनके सिग्निफिकेंस के अकॉर्डिंग। हर्ट्सबर्ग थ्योरी है, मैग्रेगर थ्योरी है, मैस्लो थ्योरी है या फिर ब्रूम थ्योरी है, वो सॉरी वरूम थ्योरी। ये सारी थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है और उन्होंने कौन-कौन सी दी है अगेन आपको लिखना है क्योंकि आपको ये जब ये पता होंगे तब आपको हर चीज़ समझनी बहुत आसान हो जाएगी। तो बताइए, अ, किसने हायरार्की के अकॉर्डिंग ह्यूमन नीड्स को बताया है?
क्या हो जाएगा इसका आंसर आपको? देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, मैस्लो थ्योरी। आपको पता है मैस्लो थ्योरी हायरार्की में बताई गई, सबसे पहले नीचे आती है बेसिक नीड, फिर आती है हमारी सेफ्टी नीड, फिर आती है हमारी सोशल नीड, फिर आती है एस्टीम और फिर आती है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। ठीक है, इस तरह से ये चलता है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Who has invented X and Y theories? अब एक्स एंड वाई थ्योरी किसने दी है? मैस्लो, मैकग्रेगर, मैकक्लांड या फिर गिलबर्ट? देखो मैस्लो तो आपको पता है, तो यहाँ पर मैस्लो तो आंसर नहीं हो सकता। अब आपको इन तीन ऑप्शंस में से बताने हैं कि एक्स एंड वाई थ्योरी क्या होती है और ये भी बताइएगा एक्स एंड वाई का मतलब क्या यहाँ पर है, बताइए। देखिए एक्स एंड वाई थ्योरी की बात करें तो ये जो थ्योरी है वो दी गई है मैकग्रेगर के द्वारा, ऑप्शन सी राइट आंसर है। उसके साथ ही साथ एक और थ्योरी आपसे पूछी जाती है, थ्योरी जेड। जेड थ्योरी किसने दी है? तो वो दी है विलियम आउची ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। मोटिवेशन रिजल्ट्स इनटू, अब मोटिवेशन किसका रिजल्ट है? Increase in efficiency, increase in moral, increase in coordination या फिर ऑल ऑफ द अबव. बताइए क्या लगता है आपको मोटिवेशन से क्या होगा? बहुत ही सिंपल है ये। देखिए आप ऐसे भी समझ सकते हैं, कोई आपको मोटिवेट कर रहा है या फिर आप किसी को मोटिवेट कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं? एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, उसका मॉरल बढ़ाने के लिए और कोऑर्डिनेशन करने के लिए। अगर कोई पर्सन नर्वस होता है, उसे लगता है कि वो ये काम नहीं कर सकता, तो हम क्या करते हैं, उसको मोटिवेट करते हैं जिससे कि वो वो काम करे अच्छे से। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, who said to manage is to forecast and plan, to organise, to command, to coordinate and to control. बताइए किसने कहा ये? Harold E Koontz, Henri Fayol, Stanley Vance या फिर पीटर एफ ड्रकर। बताइए किसने कहा था कि प्रबंध के लिए forecast, plan, organise, command, coordinate और कंट्रोल होता है? देखिए ये जो स्टेटमेंट है ये दिया गया था किसके द्वारा? हेनरी फ्योल के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। और याद रखिएगा हेनरी फ्योल हमारे जाने जाते हैं फोर्टीन प्रिंसिपल्स के लिए भी, फोर्टीन मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स के लिए भी पूछा जाएगा फोर्टीन प्रिंसिपल्स किसने दिए हैं, तो वो हेनरी फ्योल ने दिए हैं। ठीक है, तो वो भी आप याद रखिएगा।
और वो 14 प्रिंसिपल्स हैं, उनका आपको मीनिंग भी पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि बताइए इसका मतलब क्या होता है, इस प्रिंसिपल का मतलब क्या है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, at the time of centralisation authorities delegates to subordinates, every decision is taken by officer, subordinates equally participate in decision making and none of the above. क्या होगा आंसर? क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा, every decision is taken by officer, यानी कि यहाँ पे सेंट्रलाइज हो गई है, एक जगह सारी पावर है, ठीक है। जो भी डिसीजंस लिए जाएँगे वो सेंट्रल ऑफिसर, अ, जो होगा या फिर जो मेन हेड होगा उसके द्वारा लिए जाएँगे। तो एवरी डिसीजंस किसके द्वारा है यहाँ पर? सब, अ, ऑफिसर के द्वारा लिए जा रहे हैं। ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dash is a two way communication between buyer and seller. बताइए किसमें आपको लगता है कि यहाँ पे दो तरह से कम्युनिकेशन हो रहा है, एडवर्टाइजिंग, पब्लिसिटी, पर्सनल सेलिंग या फिर नन ऑफ the above. बताइए क्या हो जाएगा आंसर। देखिए यहाँ पर हम आंसर की बात करें तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी पर्सनल सेलिंग, क्योंकि पर्सनल सेलिंग में क्या होता है, बायर एंड सेलर आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है वो पूछ सकते हैं। जबकि पब्लिसिटी में क्या होता है, वन वे होता है, एडवर्टाइजिंग भी वन वे होता है, बस उन, उनको जो भी एडवर्टाइज करनी है अपने प्रोडक्ट की वो उन्होंने कर दी, आप उनसे कोई भी क्वेरी नहीं कर सकते हो, कुछ भी पूछ नहीं सकते हो। जबकि पर्सनल सेलिंग में आप, अ, ऑन द स्पॉट कोई भी क्वेरी है प्रोडक्ट के बारे में, कोई, अ, आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए आप पूछ सकते हो। तो ये क्या हो गया, टू वे हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, at the time of delegation an officer delegates, यानी कि डेलीगेशन के समय एक ऑफिसर डेलीगेट करता है केवल राइट्स, केवल liabilities, both rights and liabilities या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए क्या होगा आंसर। क्या लगता है आंसर आपको इसका? देखिए डेलीगेशन जब किया जाता है एक ऑफिसर के द्वारा तो वो उस अपनी राइट्स और लाइबिलिटीज दोनों को डेलीगेट करता है, यानी कि, अ, वो जो भी काम करेगा उस पर उसकी लाइबिलिटी भी होगी। तो डेलीगेशन के समय एक ऑफिसर राइट्स के साथ साथ लाइबिलिटीज को भी डेलीगेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट है the scope of time study covers.
अब टाइम स्टडी में क्या-क्या चीज़ें कवर की जाती हैं? केवल वर्कर्स, केवल मशीन, केवल workers and both workers and machines या फिर नन ऑफ the above. बताइए। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, both workers and machines. Time study के अंदर वर्कर्स का टाइम भी चेक किया जाता है, कितने घंटे काम कर रहे हैं, एंड मशीन को भी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक ही हम उसको उससे काम ले सकते हैं, क्योंकि देखिए मशीन भी ज़्यादा टाइम तक आप उसको यूज़ करोगे तो वो जल्दी ख़राब होगी, गर्म होगी मशीन, और फिर आगे जाके उसकी इफ़िशियंसी कम हो जाएगी। जैसे कि वर्कर का फटीग लेवल डाउन होता है, सेम उसी तरह से यहाँ पर अगर हम बात करें तो वर्कर्स एंड मशीन दोनों के में हमारी टाइम स्टडी आती है, ठीक है। तो यहाँ पर बोथ वर्कर्स एंड मशीन्स हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टाइम स्टडी हेल्प्स इन। अब टाइम स्टडी किसमें मदद करती है? Performance appraisal of employees, designing a suitable wage plan, determination of ideal workload of different categories of workers या फिर ऑल ऑफ the above. बताइए। क्या होगा आंसर? देखिए यहाँ राइट आंसर हो जाएगा बी। परफॉर्मेंस अप्रेजल में टाइम हमारा किस तरह हेल्प करेगा? नहीं, परफॉर्मेंस से तो हम हम नहीं चेक कर सकते हो, परफॉर्मेंस तो हम टाइम के अकॉर्डिंग चेक नहीं कर सकते कि कोई भी वर्कर इतने टाइम में कितना काम कर रहा है तो हम परफॉर्मेंस कर लें, क्योंकि हर किसी के काम करने का तरीका अलग होता है। हाँ, हम वेज प्लान डिसाइड कर सकते हैं इससे कि अगर कोई भी वर्कर इतने घंटे काम कर रहा है तो उसकी वेज इतनी है, इससे इतने घंटे और ज़्यादा काम करता है तो उसकी और बढ़ जाएगी वेज, और और भी ज़्यादा काम करता है तो उसकी वेज फिर इतनी हो जाएगी। तो ये वेज प्लान का एक अच्छा तरीका है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। सेम यहाँ पे थर्ड ऑप्शन भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आइडियल वर्कलोड हम कैसे निकाल सकते हैं किसी का ही, क्योंकि हर किसी का काम करने का तरीका अलग होता है, हर वर्कर के जो सिचुएशंस होती हैं अलग होती हैं काम करने की। तो यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि हम डिटरमाइन करेंगे वर्कलोड वो कितना ले रहा है, नहीं, हम सिर्फ वेज प्लान करने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं बेटर तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who is the father of scientific management? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, हर बार इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, तो याद रखिए। फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट की बात करें तो कौन सा होगा, जल्दी बताइए। एफ डब्ल्यू टेलर, ठीक है। हेनरी फेयोल को किसका फादर कहा जाता है? कमेंट सेक्शन में जल्दी बताइए आप। नेक्स्ट है साइंटिफिक मैनेजमेंट एम सेटअप। साइंटिफिक का एम क्या होता है? प्रोडक्टिव, प्रोडक्शन को बढ़ाना, improved quality, elimination of wastage या फिर ऑल ऑफ द अबव, बताइए। बताइए क्या होगा आंसर। देखिए यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि साइंटिफिक मैनेजमेंट की बात करें तो साइंटिफिक मैनेजमेंट हम क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि उससे हमारा प्रोडक्शन बढ़ रहा है, हर काम सिस्टमेटिक तरीके से हो रहा है। एक हमारे पास सेट है, अ, उसके अकॉर्डिंग हम सारी चीज़ें सिस्टमेटिक तरीके से कर रहे हैं, एक फॉर्मेट दिया हुआ है। अब यहाँ पे हमारा एलिमिनेशन भी हो रहा है वेस्टेज का, कंट्रोल भी हो रही है सारी चीज़ें, क्वालिटी भी इम्प्रूव हो रही है। तो ये सारी ही चीज़ें हमारी साइंटिफिक मैनेजमेंट का एम होती हैं, ठीक है। इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, which of the following is an incentive wage plan. अब इसमें से कौन सा इंसेंटिव वेज प्लान है बताइए। Time wage system, Halsey premium plan, piece wage system या फिर स्कैनियन प्लान, बताइए। बताइए इंसेंटिव आप किस वेज प्लान में दे सकते हैं, प्रोत्साहन एक तरह से। देखिए टाइम और पीस की बात करें तो इसमें आप किसी भी तरह से उसको इंसेंटिव नहीं दे सकते, यानी कि उसको मोटिवेट नहीं कर सकते। आप मोटिवेट कब कर सकते हो? जब आपने एक सेट बना दिया कि हाँ ये आपका स्टैंडर्ड है आउटपुट, इतना स्टैंडर्ड आउटपुट होगा और इससे ज़्यादा आप निकालते हो तो इतना मिलेगा, और भी इससे ज़्यादा निकालते हो तो आपकी ये जो वेज है और बढ़ जाएगी। तो इससे क्या हुआ, आपने उसको मोटिवेट किया। तो इस तरह का सिस्टम आप कौन से प्लान में होता है? हाल्सले में, ठीक है। टाइम में क्या होता है, आपने जितने टाइम काम किया तो वो कहाँ से मोटिवेट होगा। सेम वे पीस में क्या होता है, जितने काम जितने पीस बनाए उतना, तो इससे डिमोटिवेट होते हैं उल्टा इन दोनों सिस्टम से।
ठीक है, अ, जबकि हाल्सले की बात करें तो अगर आप स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बनाते हो तो आपके यहाँ पे, अ, तीन कैटेगरी में डिफाइन की जाती हैं वेज, तो उसके अकॉर्डिंग आप इंसेंटिव वेज प्लान कर सकते हो। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो हमारा कौन सा हो जाएगा, option number B, Halsey premium plan. Option है हमारा which of the following is not a non financial incentive to motivate employees, यानी कि आपको बताना है इसमें से कौन सा नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव नहीं है अपने अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के लिए। Employees participation in management, profit sharing, employees job security and none of the above. बताइए, बहुत ही सिंपल है, जल्दी से आंसर करिए क्या होगा। क्या बात की जा रही है यहाँ पर, नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव की। ठीक है, यानी कि जहाँ पर मनी या फंड या हम बात कर सकते हैं, अ, मन, अ, किसी भी तरह की फाइनेंस की, अम, वहाँ पर यूज़ नहीं हो रहा है। देखिए एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन में आप उसको पार्टिसिपेट करने को बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप उसे कुछ भी, अ, मनी नहीं दे रहे। Employ job security, job security में भी कुछ मनी का लेना देना नहीं है, लेकिन प्रॉफिट शेयरिंग में क्या है, आप डायरेक्टली उसको प्रॉफिट शेयरिंग में यानी कि आप उसको जो भी अमाउंट प्रॉफिट का निकलेगा वो आप उसको देंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। The term mental revolution is directly concern with, अब जो टर्म है हमारा मेंटल रिवोल्यूशन वो डायरेक्टली किससे कंसर्न है, scientific management, personnel management, productivity manage, movement या फिर इंडिपेंडेंस मूवमेंट। बताइए, मेंटल रिवोल्यूशन की बात की जा रही है जहाँ पर आपकी मेंटल, अ, पावर को यूज किया जाए, बताइए कौन सा है वो, कौन सा मूवमेंट या मैनेजमेंट है। क्या हो जाएगा आपका आंसर, सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, प्रोडक्टिविटी मूवमेंट, क्योंकि प्रोडक्टिविटी मूवमेंट में आप डायरेक्टली ये, अ, हिसाब लगाएँगे पूरा कि किस तरह से आप अपनी प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिसोर्सेज को बेटर, अ, तरीके से यूटिलाइज करके उनका प्रोडक्टिविटी पावर जो है या प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा हमारा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, रैशनलाइजेशन जो होता है उसका मतलब क्या है, securing maximum efficiency of labour, B है हमारा eliminating waste of materials and power, C है हमारा सिंप्लीफाइंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कमोडिटीज, या डी है हमारा ऑल ऑफ द अबव। बताइए क्या होगा आंसर, रैशनलाइजेशन का एम क्या होता है।
देखिए मैं आपको रैशनलाइजेशन का पहले मीनिंग बता देती हूँ। रैशनलाइजेशन का मतलब होता है कोई भी चीज़ आप लॉजिक तरीके से सोच रहे हैं, आप ये नहीं देख रहे कि ये सस्ती है या ऐसी है। आपने सबसे पहले लॉजिक लगाया कि कौन से तरीके हैं जिनसे हम क्वालिटी भी अच्छी बना सकते हैं, अपने रिसोर्सेज भी अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं एंड प्रॉफिट भी अच्छे से अर्न कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे securing maximum efficiency of labour, ये भी हमारा लॉजिक है कि हम इस तरह से, इस तरह के वेज फाइंड आउट करें जिससे हम लेबर की एफिशिएंसी को मैक्सिमाइज कर पाएँ, यानी कि हम उनसे जो भी हमने टाइम पीरियड उनको दिया है काम करने का, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा काम हम उनसे करवा पाएँ, ठीक है। Eliminating waste of material and power, जो भी हमारे मटेरियल्स यूज़ हो रहे हैं, जो भी पावर यूज़ हो रही है, उसको एलिमिनेट करें, यानी कि कम से कम हमारा वहाँ पे लॉस हो, कम से कम उनका वेस्ट हो। फिर है सिंप्लीफाइंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कमोडिटीज़, हम जो भी कमोडिटीज़ का डिस्ट्रीब्यूशन करें सिंप्लीफाई तरीके से हो, ऐसा ना हो हमने किसी पर्टिकुलर एक एरिया में कमोडिटी वहाँ पे एक्सेस कर दी है, डिस्ट्रीब्यूशन और किसी एरिया में हमारी बहुत लैक है, तो हमें सिंप्लीफाई डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो ये सारा हमारा रैशनलाइजेशन में कवर हो रहा है, इसलिए ऑल ऑफ द अबव हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट इंक्लूड्स। अब ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं? Defining every job and its objectives, eliminating duplication of functions and jobs, C है हमारा एलिमिनेशन अननेसेसरी वर्कलोड, या फिर ऑल ऑफ द अबव। बताइए क्या है इसका आंसर? एक ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की जाती हैं? क्या होगा यहाँ पर यहाँ आंसर आपका? देखिए ऑर्गेनाइजेशन आपको पता है कोई भी काम आप इकट्ठा करके कर रहे हैं संगठन के साथ, ठीक है, और मैनेजमेंट का मतलब होता है सिस्टमेटिक तरीके से। तो यहाँ पर देखिए divine defining every job and objective, ये बिल्कुल सही है, इसमें कंप्लीट आ रहा है हमारा eliminating duplication of functions and job, ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि कहीं भी डुप्लीकेशन होगा तो आपके रिसोर्सेज वेस्ट जाएँगे। फिर एलिमिनेशन अननेसेसरी वर्कलोड, आपने किसी को ज़्यादा काम दे दिया यानी कि उस पर अननेसेसरी वर्कलोड है और कोई वर्कर आपका खाली बैठा हुआ है, तो ये भी नहीं सही है। तो आपको सबको इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करना है जिससे कि सब लोग सही तरीके से काम करें। अगर किसी पे ओवरलोड होगा तो वो अच्छी क्वालिटी या फिर अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएगा, फिर वो जल्दी जल्दी में काम करेगा, ठीक है। तो आपको ऐसी सिचुएशन भी नहीं रेस करनी है। तो यहाँ पर इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा A all of the above, sorry D all of the above, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, main advantage of functional organisation. अब आपको बताना है मेन एडवांटेज फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन का। स्पेशलाइजेशन, सिंप्लिसिटी, एक्सपर्ट एडवाइस या फिर एक्सपीरियंस। बताइए फंक्शन में क्या चीज़ होती है, क्या हो जाएगा आंसर आपका?
आपको पता है फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? देखिए यहाँ पर बात करें फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन की, तो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है आप कोई भी काम कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो काम दिया गया है वो फंक्शंस के अकॉर्डिंग दिया गया है, यानी कि ये पर्सन ये काम करेगा, प्रोडक्शन वाले सिर्फ प्रोडक्शन का काम करेंगे, सेल्स वाले सिर्फ सेल्स से रिलेटेड काम करेंगे, यानी कि आपने उनको क्लासीफाई कर दिया। तो किसके बेसिस पर किया? उनके स्पेशलाइजेशन के बेसिस पे। ऐसा तो नहीं है ना जो प्रोडक्शन वाले लोग हैं उनको आपने सेल्स का काम दे दिया और जो सेल्स वाले हैं आपको, आपने उनको डिस्ट्रीब्यूशन का काम दे दिया, ऐसा तो नहीं है। स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग ही आपने डिस्ट्रीब्यूट किया होगा, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which of the following forms of organisation is the most democratic. इसमें से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन हमारा सबसे ज़्यादा डेमोक्रेटिक है? डेमोक्रेटिक आप समझते होंगे, ठीक है, जहाँ पे जनता होती है, जहाँ पर फ्रीडम होती है, हर किसी को जनता के अकॉर्डिंग ही काम किया जाता है, या फिर एक तरह से आप ये समझते हैं पार्टिसिपेशन होता है लोगों का। Line organisation, line and staff, functional and committee, बताइए क्या हो जाएगा आंसर यहाँ पर? देखिए आंसर होगा यहाँ पर डी, क्योंकि कमेटी के अंदर क्या होते हैं, बहुत सारे पर्सन होते हैं, और जब बहुत सारे पर्सन होंगे तो सबके अपने अपने डिसीजंस होंगे, सबके अपने अपने व्यूज होंगे, सबकी बातों को सुना जाएगा, तब एक फाइनल डिसीजन पे वो लोग पहुंचेंगे। तो यानी क्या है, डेमोक्रेटिक है, हर कोई अपने व्यूज दे सकता है। और लाइन एंड स्टाफ में क्या होता है, लाइन में क्या होता है कि एक सीरियल वाइज काम चलता है, ठीक है, यानी टॉप टू बॉटम, ठीक है। और स्टाफ में क्या होता है, एक स्पेशलाइजेशन दे दिया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, कमेटी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। फंक्शन में तो फंक्शंस के अकॉर्डिंग होता है, डेमोक्रेटिक नहीं होता कि आप फंक्शंस वाले किसी और से व्यूज लेंगे, नहीं, वो अपने जो उन भी उनके आइडियाज होते हैं, व्यूज होते हैं, उसके बेसिस पे वो काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the principle of unity of command is generally observed in. अब principle of unity of command जो है वो जनरली ऑब्जर्व की जाती है किसमें, line organisation, line and staff organisation, functional organisation या फिर कमेटी ऑर्गेनाइजेशन। बताइए यूनिटी ऑफ कमांड जनरली कहाँ ऑब्जर्व की जाएगी? क्या होगा इसका आंसर? देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका ए, लाइन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। लाइन ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया था कि इस तरह से काम चलता है, यानी टॉप से बॉटम। तो यूनिटी ऑफ कमांड क्या होगी, एक के पास होगी, वो जो कमांड करेगा वही नीचे के लोग फॉलो करेंगे, ठीक है। तो यूनिटी ऑफ कमांड हमारी जनरली कहाँ ऑब्जर्व की जाती है, लाइन ऑर्गेनाइजेशन में।
नेक्स्ट है F Winslow Taylor is related to functional management methods, human relationship in management, statistics methods of management या फिर स्टैटिस्टिकल मेथड्स ऑफ मैनेजमेंट। बताइए एफ विंस्लो टेलर हमारा किससे रिलेटेड है? सिंपल है इसका आंसर। एफ विंस्लो टेलर हमारा किससे रिलेटेड है? होमवर्क में दूँ ये क्वेश्चन मैं आपको? ओके, ये क्वेश्चन आप होमवर्क में रखिए। नेक्स्ट आइए, प्रिंसिपल ऑफ कलेक्टिव बार्गेनिंग किसने दी थी? स्टैटिक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, डनलप ने दी थी। नेक्स्ट देखिए, the accountability of a manager after delegation of authority. जो मैनेजर की अकाउंटेबिलिटी होती है आफ्टर डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी किस तरह होती है? Reduces, increases, remains as it is या फिर नन ऑफ दीज। किस तरह हो जाएगी? देखिए अकाउंटेबिलिटी तो इसकी रिमेन्स एज इट इज़ रहेगी। हाँ, अगर यहाँ पर होता कि responsibility of a manager after delegation of authority तो हम कह सकते थे कि रिड्यूस हो जाएगी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, लेकिन अकाउंटेबिलिटी तो वही रहेगी क्योंकि जो मैनेजर के ऊपर होगा वो मैनेजर से ही क्वेश्चन करेगा, वो ये नहीं देखेगा कि मैनेजर की जगह किसी और ने काम किया है, नहीं, वो जो क्वेश्चंस या जो भी क्वेरी होंगी वो सिर्फ मैनेजर से पूछेगा, इसलिए अकाउंटेबिलिटी मैनेजर की ही होगी, ठीक है। नेक्स्ट है who has developed the expectancy theory of motivation. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और एग्जाम में आपके बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। एक्सपेक्टेंसी थ्योरी किसकी ने दी है हमारी? देखिए ये थ्योरी दी है हमारी व्रूम ने, विक्टर व्रूम ने, ठीक है। नेक्स्ट है एक specific plan for execution in special circumstances is called policy, procedure, programme, strategy. Specific plan किया जा रहा है स्पेशल सर्कमस्टांसेस के लिए तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है प्रोग्राम। और पॉलिसी, प्रोसीजर और स्ट्रेटजी, इसका मीनिंग मैं आपको अपने प्रीवियस क्लासेस में बता चुकी हूँ, तो ये आपको बताना है पॉलिसी क्या होता है, प्रोसीजर क्या होता है एंड स्ट्रेटजी क्या होती है, जिससे मुझे पता चले कि आपने पहले की क्लासेस देखी हैं और अगर देखी हैं तो आपको कितनी समझ आई है। नेक्स्ट बताइए, policy making is the part of motivation, staffing, planning and direction. Simple है, ये भी आप सबको पता है। पॉलिसी मेकिंग किस में होती है? पॉलिसी आप किससे बना के चलेंगे कि पहले आपने कौन-कौन से डिसीजंस लिए, बाद में आपने कौन से डिसीजंस लिए, इस तरह की चीज़ें आप किस में देखते हैं? प्लानिंग के अंदर ही तो करेंगे, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, plan which are expressed numerically, वैसे प्लान जो कि न्यूमेरिकली एक्सप्रेस किए जाते हैं, बताइए क्या होगा?
देखिए प्रोग्राम्स में न्यूमेरिकल की कोई बात नहीं की जाती, पॉलिसीज़ में भी नहीं, स्ट्रैटेजीज में नहीं, बजट्स होते हैं जो कि न्यूमेरिकली एक्सप्रेस्ड होते हैं, ठीक है, तो बी करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, control is not possible without motivation, organisation, planning and coordination. क्या होगा आंसर? क्या हो जाएगा आंसर? आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, कंट्रोल जो है वो यहाँ पर हमारा नॉट पॉसिबल विदाउट, किसके बिना पॉसिबल नहीं है हमारा प्लानिंग के, ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो होप यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं, किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, ठीक है।